Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आज DSSSB general paper preparations का है Day2. Day 1 की वीडियो में हमने बात करी थी संज्ञा के बारे में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे सर्वनाम के बारे में। वैसे हम लोग जो हैं स्पेसिफिकली DSSSB की तैयारी के लिए जो है ये वीडियोस बना रहे हैं, बट अगर आप साथ साथ में कोई और कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम जैसे कि चंडीगढ़ का कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम या अदर स्टेट्स के जो भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं उनकी प्रिपरेशंस कर रहे हैं तो भी ये वीडियो सफिशेंट रहेगी। इससे ऊपर हिंदी के अंदर सर्वनाम में जो मैं बता रही हूँ ज़्यादा नहीं बनता है, तो आप वहाँ के लिए भी ये वीडियो देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि सर्वनाम जो है उसका मतलब क्या होता है। सर्वनाम जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, स्वर प्लस नाम। स्वर का मतलब होता है सब, यानी इसका अर्थ होता है सबका नाम। तो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग होने वाले शब्दों को हम लोग सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, जो एक वाक्य होता है उसका जो कर्ता होता है, सब्जेक्ट जो हम जिसको मानते हैं वो ज़्यादातर संज्ञा होते हैं। किसी व्यक्ति विशेष स्थान के बारे में जब हम बात करते हैं तो उसको हम लोग संज्ञा कहते हैं। संज्ञा के बारे में डिटेल वीडियो मैं पहले बना चुकी हूँ, वो आप लोग मेरे चैनल पर देख सकते हैं। तो संज्ञा के स्थान पर मान लीजिए एक कोई हम लोग बात करें, वाक्य बात करें, पैराग्राफ में, वीडियो में बात, कोई भी लिखित में बात कर रहे हैं, तो किसी व्यक्ति विशेष का नाम जब आता है या किसी स्थान का नाम होता है तो हम उसको दोबारा दोबारा यूज़ नहीं करते। उसकी जगह पर, संज्ञा की जगह पर हम जो शब्दों का यूज़ करते हैं उनको हम लोग सर्वनाम कहते हैं। संज्ञा को बार बार यूज़ करने से रोकने के लिए हम सर्वनाम लगाते हैं। ठीक है, अगर हम लोग बात करें हिंदी के अकॉर्डिंगली, हिंदी जो रूल्स कहते हैं कि बार बार में हम लोग संज्ञा को यूज़ नहीं कर सकते। जैसे मान लीजिए राम जो है छठी कक्षा का विद्यार्थी है, राम आज स्कूल आया था। एक ही पूरा मैं यहाँ शब्द बोल रही हूँ, राम के बारे में ही बात करें। राम छठी कक्षा का विद्यार्थी है, वह राम कक्षा में प्रथम आता है, राम आज स्कूल नहीं आया, राम की तबीयत ख़राब है। तो ये जो बार में राम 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 यूज़ हम लोग कर रहे हैं वो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक हो जाता है। तो राम की जगह पर एक बार हम स्टार्टिंग में उसको यूज़ करेंगे, लेकिन राम के बाद अगले जो वाक्य होंगे या सेंटेंस होंगे उसमें राम की जगह हम लोग कोई और जो शब्द यूज़ करेंगे उसको हम लोग सर्वनाम कहेंगे। जैसे कि राम छठी कक्षा का विद्यार्थी है, वह आज स्कूल नहीं आया, वह हमेशा कक्षा में प्रथम आता है। तो राम के स्थान पर हम लोग वाक्य में यूज़ कर रहे हैं वह, तो वह जो यहाँ पर क्या हो जाएगा, सर्वनाम हो जाएगा। ठीक है, तो संज्ञा के स्थान पर जो शब्द यूज़ होते हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं, सर्वनाम कहते हैं। अब बात करते हैं सर्वनाम के भेद की। अगर मूल रूप से या उत्पत्ति के आधार पर बात करें तो सर्वनाम के होते हैं टोटल ग्यारह भेद। लेकिन व्याकरण या प्रयोग के आधार पर बात करते हैं या डायरेक्टली नॉर्मली भी अगर आपसे कोई पूछता है कि सर्वनाम के कितने भेद हैं तो वो आएंगे छः भेद। ठीक है, तो मूल या उत्पत्ति के बारे में बात करें तो टोटल होते हैं ग्यारह भेद। ये ग्यारह भेद हैं इस प्रकार, जैसे कि मैं, तू, आप, यह, वह, जो, सो, कोई, कुछ, क्या, कौन। तो ये ग्यारह भेद होते हैं मूल रूप से या उत्पत्ति के आधार। लेकिन व्याकरण प्रयोग या नॉर्मली हम पूछें तो उसके होते हैं छः भेद। पहला है पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा प्रश्न प्रश्नवाचक सर्वनाम, तीसरा निश्चयवाचक सर्वनाम, चौथा अनिश्चयवाचक सर्वनाम, पांचवा संबंधवाचक सर्वनाम एंड छठा निजवाचक सर्वनाम। तो ये टोटल होते हैं छः भेद। अगर हम बात करें सर्वनाम संस्कृत से आए हैं, हिंदी का अपना सर्वनाम ओनली आप है। जो टोटल ग्यारह भेद है उनमें से सिर्फ आप ही है जो हिंदी का यूज़ है, बाकी जो सर्वनाम आए हैं वो एक संस्कृत भाषा से आए हैं, संस्कृत से आए हैं। हिंदी का अपना सर्वनाम सिर्फ आप है। ठीक है, एक टर्म आती है यौगिक सर्वनाम, तो जैसे कि नॉर्मली यूज़ कर लेते हैं, ये भेद में तो नहीं आती बट एक टर्म आती है। जब सर्वनाम के साथ किसी चिन्ह को जोड़ दिया जाता है, साथ चिन्ह जोड़ जाते हैं तो उसे यौगिक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं के साथ ने जुड़ने पर मैंने बन जाता है, तुम के साथ ने जुड़ने पर तुमने बन जाता है, आपके साथ ने जुड़ने पर आपने बन जाता है। तो इस तरह से हम लोग बोलते हैं इसको यौगिक सर्वनाम। अब एक एक करके इसके जो है सर्वनाम के हम लोग व्याकरण या प्रयोग के आधार पर भेद की बात कर लेते हैं। सबसे पहले है यहाँ पर पुरुषवाचक सर्वनाम। ठीक है, तो पुरुषवाचक क्या होते हैं? जब हम किसी पुरुष व्यक्ति या व्यक्ति या स्थान विशेष किसी भी स्पेशल चीज़ की जगह पर जब हम यूज़ करते हैं तो उसको हम बोलते हैं पुरुषवाचक सर्वनाम। तो इसके आगे जो है तीन भेद होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष और अन्य पुरुष। उत्तम पुरुष को हम लोग बोलते हैं फर्स्ट पर्सन, मध्यम को सेकंड पर्सन एंड उत्तम अन्य पुरुष को बोलते हैं थर्ड पर्सन। जो उत्तम पुरुष होता है वो हमेशा वक्ता होता है, यानी जब हम लोग बात कर रहे हैं तो जो बोल रहा है, जो बात कर रहा है, वक्ता जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं उत्तम पुरुष। इसके लिए हम जो जो शब्दों का यूज़ करते हैं वो होते हैं मैं और हम। ठीक है, मध्यम बात करते हैं तो मध्यम जो होता है जो बात को सुन रहा है, श्रोता जो होता है उसको हम लोग बोलते हैं मध्यम पुरुष। इसके लिए हम शब्दों का यूज़ करते हैं, सर्वनाम जो यूज़ करते हैं दैट इज़ तू और तुम। अन्य पुरुष जिस व्यक्ति के बारे में बात की जा रही है या उससे रिलेटेड कोई बात हो रही है, कुछ किसी व्यक्ति या किसी अन्य चीज़ के बारे में बात हो रही है तो उसको हम लोग बोल देते हैं अन्य पुरुष। इसके लिए यूज़ होते हैं ये, वे, ठीक है, इस तरह से। आप जो है वो मध्यम पुरुष भी हो सकता है और अन्य पुरुष भी आ सकता है, वो डिपेंड करता है, हम लोग जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसके अकॉर्डिंगली देख सकते हैं। ठीक है, भेद की बात करते हैं दैट इज़ प्रश्नवाचक सर्वनाम, जिसमें प्रश्न, जिस सर्वनाम के अंदर प्रश्न पूछा जाए उसे हम लोग जो है प्रश्न वाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे तुम क्या खा रहे थे, यहाँ पर क्या क्या हो जाएगा, प्रश्नवाचक सर्वनाम। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं निश्चयवाचक सर्वनाम की। निश्चयवाचक सर्वनाम वो सर्वनाम होते हैं जिस जिससे हमें निश्चित चीज़ों का बोध होता है। ठीक है, हमें पता है कि ये वह हो रही, वो हो रही है, उसे निश्चित है, हम श्योर है उसके लिए। ठीक है, जैसे कि ये मकान है, यह लड़का है, ये किताबें हैं। ये अन्य पुरुष भी हो सकते हैं, बट यहाँ पर कोई निश्चित रूप से बात बताई गई है, इसलिए इसे निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट बात की बात करते हैं दैट इज़ अनिश्चयवाचक सर्वनाम।
अनिश्चयवाचक वो होते हैं, ये बिल्कुल निश्चयवाचक से अपोजिट होता है, जिसमें हमें फिर कोई निश्चित रूप से बोध ही ना हो रहा हो कि क्या हो रहा है हमें पता ही नहीं है, बट हमें पता है कि कुछ चीज़ हो रही है, बट हमें नहीं एग्जैक्ट नहीं पता कि वो क्या हो रहा है, निश्चित रूप से नहीं बोध हो रहा। जैसे कोई आ रहा है, कौन आ रहा है ये नहीं पता, कोई आ रहा है बस, लड़का है, लड़की है, बूढ़ा है, कोई हमें नहीं पता कि किस तरह से हो रहा है। नेक्स्ट है संबंधवाचक सर्वनाम। जिन शब्दों से हमें संबंध का बोध होता है उसको बोलते हैं हम लोग संबंधवाचक सर्वनाम। जैसे जैसी करनी वैसी भरनी, तो यहाँ पर जो बोएगा सो पाएगा, तो जो जो है यहाँ पर निश्चय संबंधवाचक सर्वनाम हो सकता है। एक बात याद रखिएगा, यहाँ पर थोड़ा सा सर्वनाम और विशेषण में आप डिफरेंस देख सकते हैं। अगर किसी, जैसे कि जो संबंध बताते हैं उसके बाद अगर क्रिया आती है तो तो वो सर्वनाम होगा, ठीक है, तो उसके हम लोग बोलेंगे संबंधवाचक सर्वनाम। बट अगर संबंध के बाद संज्ञा हो तो वह विशेषण होगा, ना कि सर्वनाम, ठीक है। जैसे जैसा देश वैसा भेष, देश क्या है यहाँ पर संज्ञा, ठीक है, भेष क्या है यहाँ पर संज्ञा, तो जैसा और वैसा यहाँ पर विशेषण हो जाएंगे, ना कि सर्वनाम, ठीक है। तो याद रखिएगा कि अगर किसी सर्वनाम शब्द के, किसी शब्द के बाद संबंध जो शब्द जोड़ रहा है उसके बाद अगर क्रिया आती है तो वो होगा संबंधवाचक सर्वनाम, नहीं तो वो विशेषण कहलाएगा। अगर उसके बाद संज्ञा आती है तो वो क्या कहलाएगा, विशेषण कहलाएगा। नेक्स्ट जो है वो है निजवाचक सर्वनाम, ठीक है। तो जो शब्द हम खुद के लिए इस्तेमाल करते हैं उसे हम लोग बोलते हैं निजवाचक सर्वनाम। जैसे कि स्वयं, मैं स्वयं पढ़ लूँगी, मैं अपने आप चली जाऊँगी। ये वर्ड जो हैं हम लोग अपने आप के लिए, खुद के लिए यूज़ करते हैं, उन्हें हम लोग बोलते हैं निजवाचक सर्वनाम। तो ये होता है हमारा आज का चैप्टर सर्वनाम का कंप्लीट। आप इसके ऊपर कुछ क्वेश्चंस करके देखिएगा, अगर आपके बनते हैं या आपको कोई प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इससे रिलेटेड कोई क्यूरी है तो भी आप लोग जो है मुझसे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैंने इसकी जो पीडीएफ है वो भी अपने जो है टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दी है, आप वहाँ से इसे डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन भी दबाना ना भूलिए ताकि आपको अपडेट्स मिलती रहे। Thank you.